आलिए आज चर्शा करते हैं एक रूपता बात की संकल्पना पर Today let us talk about the concept of uniformitarianism तो एक रूपता बात का जो सिधान्त या संकल्पना है वर्तमान समय में उसका स्वरूप इस प्रकार है All the physical processes and laws that operate today operated throughout geological time not necessarily with the same intensity as now वर्तमान समय में जो भी भावतिक प्रक्रम और नियम कारिरत हैं वो प्रिथभी के बिगत भावगर्भिक इतिहास में भी सक्रिय थे कारिरत थे परन्तु उनकी सक्रियता इंटेंसिटी तीवर्ता एक समान समरूप नहीं थी उनमें विभिन्नता थी ये है वर्तमान संकल्पना इस संकल्पना का सूत्रपात प्रतिवादन यद्देपी बदले हुए रूप में सरप्रथम 1785 में स्काटिस जियालोजिस्ट जेम्स हटन ने की थी जेम्स हटन वर्तमान यूके के स्कॉट लेंड के एक प्रसिद्ध भौमिकी विद्भूगर्व सास्त्री जियालोजिस्ट है उनकी संकल्पना जरा पहले बेक्त की गई संकल्पना से तोड़ा भिन है जेम्स हटन के अंसार अल्ड़ फिजिकल प्रोसेसेज और लाज्ट बैट अपरेट टुड़ेट तुड़ेट थ्रूआउट जियलोजिकल टाइम विद्ध सेम इंटेंसिटी एज नाओ अनि जेम्स हटन की मानिता थी जो भी भावतिक प्रक्रम जैसे अनाच्छादन की क्रियाएं है अपरदन है इरोजन है, डिपोजीशन है उठान है, अपलेक्टमेंट है, अउतलन है सबसीडेंस है, वलकैनिस सिटी है, जो अलामुखी क्रिया है टेक्टानिक एक्टिविटीज है, इत्यादी, जो आज कारिरत है उसी रूप में प्रिथिवी के बिगत भावगर्भिक ये लॉजिकल हिस्ट्री में भी कारिरत थे और उनकी कार करने की तीब्रता, इंटेंसिटी, गहन्ता एक समान थी यही अंतर है बास्तविक सिट्र, इस समय काजी की संकल्प्रा कहती है कि उनके तीब्रता में विभिन कालों में अंतर था और हटन मोदय कहते हैं एक जैसाथ यह कमी जो है जेम सटन के सिधान में थी अब जैसे उदारण दिया जाता है, दिया जा सकता है कि जैसे युनाइटिट किंडम में जो कोईला पाया जाता है उसकी खुदाई करने पर कोल माइन्स में पता चला कि उन कोईलों में भूमद रेखी जलवायू के बनस्पतियों के उसे से एक समय ऐसा रहा होगा जबकी बरतमान इनाइटिट किंडम भूमद रेखा के पास रहा होगा। इसी तरह देखिए भारती राज ओडीसा के तालचीर कोल माइन्स में कोईले के नीचे ग्लेसियर बोल्डर्स के जमाव मिलें हिमानी गोलास्न के बोल्डर्स के इससे प्रमारित होता है कि एक समय ऐसा रहा होगा जबकी प्राइदेपी भारत का ब्यापक हिमानी करण वाली डिस्प्रेट ग्लैसियेशन हुआ होगा। और इसका प्रमार भी है करबानी फरस्पीरियड में प्रिंसुलर इंडिया वाज लादली ग्लैसियेटेड और इसी तरह देखिए इसके भी प्रमार होते हैं कि सभी प्रक्रम हर काल में एक समान कारिरत नहीं जैसे करबानी फरस्पीरियड और प्लास्टोसीन पीरियड में हिमानी इगलेसियल प्रोसेस जादा सक्री था जादा वाइड इस्प्रेट था जबकि वरतमान समय में वह उतना सक्री नहीं है तो जेम सटन को क्रेडिट तो जाती है कि उनी फार मिटियरिनिजम की संकल्पना का प्रतपादे नहीं है और उनके दो सिश्ष थे एक जाउन प्लेफेर और एक चार्ज लेल इन दोनु सिश्यों ने जेम सटन के बिचारों में थोड़ा परिवर्तन करके परिमार्जन करके मॉडिफिकेशन बना करके उसको ससक्त रूप में प्रचारित किया चार्ज लेल ने तो अपनी पुस्तक प्रिंस्पुल साब जियालोजी जो दो बालूम में है उसमें जेम सटन के सिधान को भरपूर अस्थान दिया अब जेम सटन का यह जो की संकल्पना है उनिफार्मिटरिनिजम की वह जियालोजी के दो नियमों पर अधारित है अधारित है उनिफार्मिटरिनिजम की पुझी है नंबर दो नो वेस्टीज आफी बिगिनिग नो प्रास्पेक्ट अधार्मिटरिनिजम की पुझी है इसका कोई ज्यान नहीं है पता नहीं है नो वेस्टी जाफी बिगिनिग प्रारंभ का आध का कोई पता नहीं है और यह कब काम करना बंद कर देंगे इसके लिए भी कोई इसका तिथी नहीं बताई जाए से कोई आसा नहीं है नो वेस्टी जाफी बिगिनिग प्रास्पेक्ट अधार्मिटरिनिग प्रत्यासा नहीं है तो यह यह दो जो है बेसिक प्रिंसिपल है जिस पर आधारित है संकल्पना यूनिफार्मिटरिनिग प्रास्पेक्ट प्रिजेंटिस की टू पास्ट का मतलब क्या हुआ कि इस समय हम देख रहें कि नदी किस तरह से अपरदन करती है कैसे परिवहन करती है इरोडेड मटीरियल्स का कैसे उनका जथास्थान डिपोजीशन करती है कैसे वो विभिन तरह के स्खलाकर्टियों का निर्मार करती है प्रारम भूद काल में भी ऐसे ही किया होगा इसी तरह हिमानी यानि का हर प्रक्रम का जो है तो हम आज इनको हम जान रहे हैं हम पहले को भी उसको जान सकते हैं बरतमान की अधार पिर जेम सटन ने यह भी प्रिधपादित किया कि Earth is orderly and acts works in a cyclic manner अनि प्रिधपी चक्री रूप में प्रिधपी पर जो भी क्रियाएं घटनाएं होती हैं चक्री रूप में संपादित होती है तो हटन महोदय पहले ब्यक्ति थे जिन्होंने प्रत्पादित किया था cyclic nature of the Earth history प्रिधबी के चक्री इतिहास पर मत ब्यक्त किया सर प्रिधम सटन ने अर्थात प्रिधबी के जो भावगर्भी घटनाएं होती है वो चक्री रूप में होती है जैसे पर्वती करण की क्रिया देखिए आप तो कितनी चार चार पांच जो है पर्वती करण की प्रक्रियाएं अब तक हो चुकी है किसी भी अस्थान को आप देखा है अपर परणचक की कई क्रियाएं पूरी हो चुकी है जैसे प्राईदि भी भारत को ले ले आप यहां पर देखे धारवाडियन लाइन्ड इसकेप साइकिल कुड़ापा लैन्ड इसकेप साइकिल विंद्ययन लैंड इसकेप साइकिल Kyambrian Land Escape Cycle Sennazoic Land Escape Cycle इत्यादू इतने अपरदन चक्र की स्थलाकतिक विकास की क्रियाएं चक्र पूरे हो चुके है Appreciate और जब किसी भी एक अस्थान में एक से अधिक अपरदन चक्र की घटनाएं पूरुण हो जाती हैं तो उससे जो अस्थलाकृती वहां की होती है, that becomes very complex, वो बहुत जटिल हो जाती है, और ऐसी अस्थलाकृती जहां पर बार बार अपरदन चक्र की घटनाए घटी हों, ऐसे छित्र की अस्थलाकृती को कहते हैं, पालिमसेस्ट टपाग्रफी, ऐनि पालिमसेस्ट उस पांडुलिपी, हस्थलिपी को कहते हैं, जो बार बार लिखी है और मिटाई जाती है, जैसे आप जो है कागज ले लें, पेंसिल ले लें, और पेंसिल से पेपर कागज पर लिखें, फिर उसको रबर से मिटा दें, पू उसके बाद फिर पेंसिल से उस पर लिखाैं, तो पहले वाला उसेईस भाग भी कुछ नो कुछ द्रिश्टिकत होगा, फिर इसको मिटा दें, फिर लिखाएं, फिर मिटा दें, तो जितनी बाँ मिटाते जाएंगे, उतना पहले वाला जो लिखावट है, वो ज़्यादा प्रकित के छेत्र में इस्थलाकृतियों के छेत्र में जहां पर एक से अधिका परदन चक्र की घटनाएं पूरी हो चुकी है वहां की अस्थलाकृति जो है वह काफी जटिल हो गई है पालिम से स्टपवग्रति यह हो गई यह वहां तो यह है जे शतन के सिध्धान के आधार पर यह जो अस्थलाकृतियों से संबंदि संकल्पना की भी बेचना नमस्कृत